बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ mozzarella cheese की रेसिपी शेयर करूँगी। घर में हम इसे बहुत आसानी के साथ और लो बजट में हम इसे रेडी कर सकते हैं। चलें रेसिपी की तरफ़ चलते हैं। दो लीटर दूध लिया है मैंने। इसे हम नीम गरम करेंगे। आप अपनी फिंगर की मदद से भी इसे चेक कर सकते हैं कि आप जब दूध में अपनी फिंगर डालें तो आप की फिंगर जो है वो जले नहीं, दूध की गर्माइश को वो बर्दाश्त कर सके। इतना गर्म दूध जो है वो करना है आपने। इसे एक बाउल में मैंने डाल लिया है। एक कप मैंने सिरका लिया, अंगूरी सिरका जिसे हम कहते हैं। इसे दूध में अब मैं थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करती जाऊंगी और चम्मच के साथ दूध को हिलाती जाऊंगी। ये देखें चीज़ बनने का प्रोसेस जो है वो शुरू हो गया है। अब थोड़ा थोड़ा हम विनेगर इसमें ऐड करते जाएंगे और आहिस्ता आहिस्ता से चम्मच को इसमें चलाते जाएंगे। व्यूअर्स, ये दूध की क्वालिटी पे भी डिपेंड करता है। अगर दूध खालिस होगा, प्योर, तो इसमें विनेगर जो है वो ज़्यादा ऐड होगा। अब मैं इसमें देखें ये चीज़ बनने का प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो गया है और ये देखें ये बन बन चुका है। इसमें मैं इसमें थोड़ा सा विनेगर और ऐड करूँगी। ये तकरीबन four three four table spoon मैंने विनेगर इसमें और ऐड किया है। अब इसे मैं स्टेन कर लूँगी। और सारा जो इसमें से पानी है उसको मैं निकाल दूँगी। एक पैन में हम पानी गरम करेंगे और उबलते हुए पानी में इसे डाल के हम एक मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे। अब इसे निकाल लें और रूम टेम्परेचर पानी में डाल के इसे इसमें से पानी निकाल दें। ये देखें इसमें लचक जो है वो बननी स्टार्ट हो गई है। अब हम फिर से इसे गरम उबलते हुए पानी में डालेंगे और पकाएंगे एक डेढ़ मिनट के लिए।
और फिर से इसे हम पानी में निकाल लेंगे, रूम टेम्परेचर पानी में, और इसे अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे। इसी तरह से एक दो पानी जो हैं वो इसके चेंज करके आप इसे अच्छी तरह से इसमें से पानी निकाल दें। ये देखें, ये रेडी हो गया है हमारा mozzarella cheese. इसे हम सेट होने के लिए थर्टी मिनट्स के लिए हम इसे फ्रिज में रख देंगे। ये देखें, ये सेट हो चुका है। इसे हम क्रश करेंगे। ये देखें, बहुत अच्छा सा रेडी हो चुका है। अगर आप इसका रिज़ल्ट देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पे स्प्रिंग चीज़ रोल की रेसिपी को देखें, उसमें मैंने होममेड चीज़ का ही इस्तेमाल किया है। ये बहुत अच्छा बनता है और अफोर्डेबल भी होता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियोस के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। शुक्रिया।